अस्सलामु अलैकुम। In everybody's life there comes a time where everybody leave you. Life में एक टाइम ऐसा आता है सबकी लाइफ में कि लोग आपको छोड़ देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपके जो बेस्ट फ्रेंड्स हैं वो आपका साथ छोड़ देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि रिलेटिव डिस्प्यूट्स भी होते हैं। उस समय जो आपके दिल के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं लोग, वो लोग भी आपसे डिस्टेंस कर लेते हैं, आपसे कट ऑफ कर देते हैं। हर घर में ये होता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से जो है लोग आपसे दूर हो जाते हैं। तो जब आप लोगों से दूर हो जाते हैं, आपकी फैमिली से दूर हो जाते हैं, रिलेटिव से दूर हो जाते हैं, कई लोगों की सोच ये होती है कि जिनके पास पैसा नहीं होता, जिनके पास स्टेटस नहीं होता, और जो लोग उनके फ्रेंड्स होते हैं वो हाई लेवल पे होते हैं, तो वो लोग क्या सोचते हैं कि अगर हम इनके साथ फ्रेंडशिप रखेंगे या इनसे कोई रिलेशन रखेंगे तो हो सकता है कि हमारे इमेज पर भी कुछ इफ़ेक्ट हो, हमारे स्टेटस भी शायद इफ़ेक्ट हो सकता है। इस तरह की सोच रखने वाले लोग जब आपसे कट ऑफ कर देते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? पहली बात तो ये कि आपको कभी भी डिप्रेस नहीं होना चाहिए और कभी भी ये मत सोचना कि हम अकेले हैं, हमारे पास कोई नहीं है, हमारा साथ देने वाला कोई नहीं है, इस तरह मत सोचना। जब सारे लोग आपसे कट ऑफ कर जाते हैं, जब सारे लोग आपसे दूर हो जाते हैं, तो पता है अल्लाह ताला क्या कहता है? अल्लाह ताला कहता है कि देखो सारे लोग तो तुमसे दूर हो गए, अब हमारे बीच कोई नहीं है, तुम हो और मैं हूँ, तुम्हारा अल्लाह, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। आ जाओ मेरे पास, आ जाओ मेरे करीब, come to me, come to me. इस तरह कहकर अल्लाह ताला आपको अपने करीब बुलाता है। वो कहता है कि सारे लोग तो तुमसे दूर हो गए, लेकिन अब सिर्फ तुम और मैं हैं। तो अल्लाह से दोस्ती कर लें। अल्लाह की दोस्ती से बढ़कर किसी और की दोस्ती कोई मायने नहीं रखती, चाहे वो कोई भी हो। बस अल्लाह का ये वादा है कि वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा, आप किसी हाल में भी हो वो आपका साथ ज़रूर देगा। सुभान अल्लाह।